Hello everyone, this is vinita और आप सभी का स्वागत है आपके ही YouTube channel study with vinita में। आज का टॉपिक रहेगा आपका संधि, यानी कि इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कौन सी संधि, यानी हम Sandhi ke prakar के बारे में पढ़ेंगे, संधि क्या होती है इसके बारे में पढ़ेंगे। ये तो आप बचपन से पढ़ते आए हो, संधि की डेफिनेशन आप किसी छोटे बच्चे से पूछोगे तो वो भी बहुत ही अच्छी तरीके से आपको बता देगा। संधि के कितने भेद होते हैं, उनके प्रकार कौन कौन से होते हैं, ये सब आप बचपन से पढ़ते आए हो। लेकिन जब हम एग्जाम में बैठे होते हैं, हमारे सामने शब्द आता है संधि का और हमें बताना होता है कि इसमें से कौन सी संधि है, यानी इस शब्द में कौन सी संधि है, तो वहां वो पहचानना काफी मुश्किल हो जाता है। यानी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हम देखें तो वहां आपको शब्द दिया जाएगा, उससे आपको चार ऑप्शन मिलेंगे, पहचानना होगा कि कौन सी संधि है। वहां आपसे कोई डेफिनेशन नहीं पूछेगा, अगर पूछेगा तो भी मैं आपको डेफिनेशन ये सारी मैं आपको रिवीजन जरूर करवाऊंगी, लेकिन इनके साथ ही साथ मैं आपको एक ट्रिक जरूर बताऊंगी जिससे क्या होगा, अगर आप उस शब्द को देखते हो, अगर ध्यान से आप एक बार भी उस शब्द को देख लोगे तो दो सेकंड के अंदर आप उसका आंसर दोगे कि इसके अंदर ये संधि है। तो ये ट्रिक आज हम इस वीडियो में जानेंगे, तो इसके लिए आप वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा और आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज इसको लाइक भी जरूर कीजिएगा। तो चलिए इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम इसके बारे में पढ़ते हैं जो कि हम बचपन सिक्स्थ क्लास से हम पढ़ते आए हैं कि स्वर संधि होता क्या है। देखिएगा, संधि होती है, संधि के आपके तीन भेद होते हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। तो पहले हम स्वर संधि के बारे में पढ़ते हैं कि स्वर संधि होता क्या है। देखो, शब्द से ही पता चल रहा है, यानी कि स्वर के साथ स्वर का जो विकार होता है, यानी स्वर के साथ अगर दो स्वर आपस में मिलते हैं, उनके दोनों स्वरों के मिलने से जो विकार उत्पन्न होता है उसे हम क्या कहते हैं, स्वर संधि कहते हैं। इससे आगे बात आती है आपकी कि स्वर Sandhi ke bhed कौन कौन से होते हैं, जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। आई नो आपको इस सब के बारे में पता भी होगा कि दीर्घ संधि की डेफिनेशन भी आपको पता होगा, गुण संधि की भी पता होगा, सारी पता होगा। लेकिन जब कोई शब्द हमें दे दिया जाता है या फिर उसका विग्रह हमें दे दिया जाता है तो पहचानना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है हमें कि गुण संधि होगा, वृद्धि होगा या यन होगा। तो इस तरीके से आज हम इस ये सारे के सारे जितने भी आपके डाउट हैं, जितने भी कंफ्यूजन है, ये सारे हम इसी वीडियो में क्लियर करेंगे। तो देखिएगा, स्वर Sandhi ke bhed होती है पांच, जिसमें से पहला होता है दीर्घ संधि, दूसरा होता है गुण संधि, थर्ड है वृद्धि संधि, फिर है यण संधि और अयादि संधि। आज हम इनके बारे में अच्छे से पढ़ेंगे, तो चलिए देखते हैं हम। सबसे पहले आपका आता है संधि, यानी संधि के मैंने अभी आपको बताया कि तीन जो इसके पार्ट हैं, पहला स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। तो पहले हम स्वर संधि के बारे में पढ़ते हैं और स्वर संधि का जो पहला भेद होता है वो होता है आपका दीर्घ संधि। और अभी मैंने आपको बताया कि स्वर संधि क्या होता है, जब दो स्वरों के मिलने से जो विकार उत्पन्न होता है वो आपका स्वर संधि होता है। तो उसका पहला भेद होता है दीर्घ संधि। अब देखिएगा, शब्द से ही आपको पता चल जाएगा, आपको रटने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। अगर आपका कंसेप्ट क्लियर है, अगर आप उसको अच्छे से समझते हो तो रटने की तो बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है।
तो देखिएगा दीर्घ, दीर्घ मीन्स क्या होता है, दीर्घ को हम क्या कहते हैं, बड़ा कहते हैं, है ना, कहते हैं ना दीर्घ मीन्स बड़ा, लघु मीन्स छोटा। तो आप यहाँ से शब्द से ही देखिएगा कि दीर्घ मीन्स हो जाएगा आपका बड़ा, ठीक है। तो इसकी ट्रिक क्या होगी, क्योंकि ये मैंने आपको भी बताया कि मैं आपको हर संधि की एक ट्रिक करवाऊंगी, तो ट्रिक तो यही तो है इसकी ट्रिक, यानी दीर्घ मीन्स बड़ा, तो ट्रिक भी आपकी यही हो जाएगी कि जिसमें बड़ी मात्रा हो वो आपकी दीर्घ संधि होगी। कैसे होगी, एग्जाम्पल से हम समझते हैं। जैसे भानुदय, तो कहेंगे भानु प्लस उदय, तो जो ऊ है इसके अंदर कौन सा है, बड़ा ऊ है। विद्यालय, विद्या प्लस आलय, तो इसमें आ क्या है, इसमें आ की मात्रा कौन सी है, बड़ी आ, आ की मात्रा है इसमें। इससे आगे परीक्षा, तो यानी बड़ी ई की मात्रा है इसमें। नवागत यानी इसमें आ की मात्रा है। तो यानी कि जिस भी शब्द में अगर हम उसका विग्रह करते हैं या फिर हम उस शब्द को देखते हैं, अगर उसमें बड़ी मात्रा का प्रयोग किया गया है तो वो आपकी दीर्घ संधि हो जाएगी, क्योंकि बड़ी का मतलब क्या होता है, दीर्घ। समझ में आया आपको? ये बहुत ही आसान है, आप प्रैक्टिस करके देखिएगा, कुछ एक संधि आप अपने सामने रखिएगा और देखिएगा कि इसके अंदर कौन सी संधि, तो आप तुरंत बता दोगे बड़ी मात्रा देखते ही कि इसके अंदर दीर्घ संधि है, यानी कि बड़ा ऊ है, बड़ी ई है, इसके अंदर आ है। इस तरीके से आप अच्छे से पता लगा सकोगे। आगे चलते हैं हम गुण संधि पे। गुण संधि का मतलब क्या होता है हम वो देखते हैं, जिसके अंदर कोई ना कोई गुण हो, यानी गुण का मतलब है कि एक गुण तो अवश्य हो। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको समझा रही हूँ, गुण का मतलब हो जाएगा एक मात्रा, जिसके अंदर, जिस शब्द के अंदर एक मात्रा हो, जैसे ऐ की मात्रा हो या औ की मात्रा हो, ठीक है। कैसे होगी ट्रिक भी इसकी यही है कि जिसमें एक मात्रा हो। एग्जाम्पल से हम देखते हैं, सबसे पहले है इसके अंदर परमेश्वर। परमेश्वर के ऊपर क्या है कि एक मात्रा है तो क्या हो जाएगी, गुण संधि हो जाएगी। महोदय क्या है, एक मात्रा है तो क्या हो जाएगी आपकी, गुण संधि हो जाएगी। तो इसी तरीके छोटे छोटे लिटिल लिटिल जो डिफरेंस इसके अंदर हैं, अगर आप इनको समझ लेते हो तो आपको डेफिनेशन रटने की, ये सब करने कोई भी ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर आपको एग्जाम में पूछी जाती है तो आप उनको भी ज़रूर पढ़िएगा, लेकिन ज़्यादातर एग्जाम में शब्द दे दिए जाते हैं, उनमें से पूछा जाता है आपसे कि इसमें कौन सी संधि होगी, तो वो ट्रिक के माध्यम से आज मैं आपको इस वीडियो में करवा रही हूँ। आगे हम देखते हैं, ये समझ में आया आपको गुण संधि क्या होती है जिसमें एक मात्रा हो, और दीर्घ संधि क्या होती है जिसके अंदर बड़ी मात्रा हो। इससे आगे हम देखते हैं वृद्धि। वृद्धि का मतलब क्या होता है, जिसके अंदर दो मात्रा हो, यानी गुण के अंदर तो एक मात्रा हो जाएगी और वृद्धि के अंदर दो मात्रा हो जाएंगी। दो मात्रा कौन कौन सी हो जाएंगी, इसके अपोजिट होंगी जो गुण का था इसी के। जैसे इसमें ए की मात्रा थी, इसमें ऐ की मात्रा हो जाएगी। गुण संधि में ओ की मात्रा थी, इसमें औ की मात्रा हो जाएगी, क्योंकि यहाँ सिर्फ और सिर्फ एक मात्रा का प्रयोग किया गया है और यहाँ पे दो मात्रा का प्रयोग किया गया है। जैसे कि एग्जाम्पल से हम समझते हैं। एग्जाम्पल में है आपका सदैव। सदैव में क्या है, ये दो मात्रा है, तो ये क्या हो जाएगी आपकी वृद्धि संधि। वृद्धि यानी कि बढ़ना।
वनौषधि, इसमें भी क्या है आपकी दो मात्रा है, तो ये भी क्या हो जाएगी आपकी वृद्धि संधि। एक एक, जिसमें क्या है आपकी दो मात्रा है, तो ये भी क्या हो जाएगी आपकी वृद्धि संधि। देखिएगा, देखते ही मैंने पहचान लिया इनको कि इसमें कौन सी संधि आएगी, तो आप तो और भी अच्छे से पहचान सकते हो। अगर आपके कंसेप्ट क्लियर है कि दीर्घ में सिर्फ बड़ी मात्रा हो, गुण में एक मात्रा हो और वृद्धि में दो मात्रा हो, तो शब्द को देखते ही आप पहचान लोगे कि इसमें कौन सी संधि होगी। इससे आगे हम देखते हैं यण संधि। यण संधि में बहुत बार बच्चों को कंफ्यूजन हो जाता है। संधि का चैप्टर बच्चों को लगता भी बहुत डिफिकल्ट है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है अगर हम इस, इसको अच्छे से समझेंगे तो। तो यण संधि में क्या होता है आप वो देखिएगा। इसमें होता है ये, व और र, ये जो तीन शब्द होते हैं, यानी ई का ये, ऊ का व, री का र, ये तो हम डेफिनेशन से पढ़ते आए हैं, लेकिन इसकी ट्रिक क्या होगी वो देखिएगा। ट्रिक है इसकी कि ये, व, र के पहले आधा शब्द हो। अगर ये तीनों जो ये वर्ण है, अगर इनसे पहले आधा शब्द हो कोई भी, तो आप समझ जाइएगा कि ये आपकी यण संधि है। कैसे, मैं एग्जाम्पल से आपको समझाती हूँ। जैसे प्रत्येक, प्रत्येक में क्या है, यहाँ पे तो यह है, लेकिन यह से पहले क्या है, आधा तय है, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, ये भी आपकी यण संधि हो जाएगी। स्वागत, स्वागत मीन्स क्या है, स्वागत का जो वह है उससे पहले आधा स है, यानी ये भी क्या हो जाएगी, यण संधि हो जाएगी। इत्यादि, यानी यह से पहले क्या है, आधा तय है, तो ये भी क्या हो जाएगी, आपकी यण संधि हो जाएगी। तो इसके लिए आपको डेफिनेशन याद करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है कि ई का ये, ऊ का वह हो जाएगा। हाँ, अगर विग्रह होता है, अगर आपके सामने विग्रह दे दिया जाए, आपको उसको इकट्ठा करके आपको समस्त पद बनाना है तो आपको जरूरत पड़ेगी, लेकिन अगर ऐसे शब्द आपको दे दिए जाएं और उनमें से आपको पहचानना हो तो उसमें आपको इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी। इसे आगे हम देखते हैं अयादि संधि। अयादि संधि आप देखिएगा, यानी कि अयादि शब्द से ही पता चल रहा है, अ, अ यानी अय हो, आय हो, अव हो, आओ हो, इन सब का उच्चारण हो तो क्या हो जाएगी आपकी अयादि संधि हो जाएगी। ट्रिक क्या है इसकी वो देखेगा। ट्रिक में है ए आई ओ औ की मात्रा नहीं, अधिकतम तीन अक्षर का शब्द हो। ऐसा ना हो कि उस शब्द के अंदर ए आई ओ की मात्रा हो, नहीं, लेकिन तीन अक्षर का शब्द अगर मिलता है आपको तो वो क्या हो जाएगी आपकी अयादि संधि। ऐसा 99% केस में जरूर होता है। <clears throat> जैसे नयन, तीन अक्षर का शब्द है तो क्या हो जाएगी आपकी अयादि संधि। शयन, तीन अक्षर का शब्द है, अयादि संधि। नायिका, तीन अक्षर का शब्द है लेकिन ई की मात्रा, ई की मात्रा मतलब अय, इसमें कहते हैं ना, इस, इसलिए इस, इसमें आपको थोड़ा पहचानने में दिक्कत होगी, लेकिन उसके लिए आप ये अयादि संधि की ये याद रखिएगा, अय, आय, अब और आओ, ठीक है।
जैसे पावक तीन अक्षर का शब्द है तो क्या हो जाएगी आपकी अयादि संधि हो जाएगी। आई होप आपको अच्छे से स्वर संधि के सारे के सारे भेद प्रकार इसके अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। इनसे क्वेश्चन बहुत बार पूछे जाते हैं और लेकिन आपने संधि बहुत बार पढ़ा होगा, मतलब बचपन से ही हम पढ़ते आए हैं, हर क्लास में हम संधि पढ़ते हैं, लेकिन फिर भी हमें कुछ एक डाउट हो जाते हैं, यानी हमें डेफिनेशन पता होता है, उसका ये भी पता होता है यूज़ कहाँ होगा, लेकिन जब शब्द हमारे सामने दे दिया जाता है तो हम मुसीबत में आते हैं कि इसमें होगा क्या, मतलब आते हुए भी वो आंसर गलत हो जाता है, तो ये काफ़ी गलत होता है। लेकिन ये वीडियो देखने के बाद मुझे पता है आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे, लेकिन फिर भी आपको कोई डाउट रहता है तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर पूछ सकते हो। इससे आगे हम बढ़ते हैं। ये आपकी स्वर संधि थी। अब बात आती है आपकी व्यंजन संधि। व्यंजन संधि क्या होता है देखिएगा, व्यंजन में शब्द से ही पता चल रहा है कि उसमें व्यंजन होंगे, जैसे कि क वर्ग होगा, च वर्ग होगा। क वर्ग का मतलब है क ख ग घ ड, इस तरीके से मैंने पूरा नाम लिख के सिर्फ उसको क वर्ग लिख दिया है, इस पूरे पे वर्ग लगेगा। जैसे क वर्ग होगा, च वर्ग होगा, ट वर्ग होगा, त वर्ग होगा, प वर्ग होगा। जैसे प वर्ग का मतलब प फ ब भ म, इस तरीके से। तो इसकी ट्रिक कैसे होगी, हम कैसे पहचानेंगे कि ये सारी हमारी व्यंजन संधि? तो देखिएगा आप, मैंने ट्रिक है इसकी, कोई भी शब्द इसके अंदर कैसा होगा, व्यंजन का होगा। कैसे देखिएगा, जैसे दिक प्लस अंबर, यहाँ पे क्या है, क्या है, जब मैंने विग्रह करके देखा तो यानी क्या क्या है आपका व्यंजन है। व्यंजन का जब हम इस स्वर के साथ मेल करेंगे तो दिगंबर बनेगा, तो ये क्या हो जाएगी आपकी व्यंजन संधि हो जाएगी। जैसे वाक प्लस ईस, क्या क्या है यहाँ पे विग्रह से पहले जो प्लस का सिंबल इससे पहले आपको देखना है क्या है, क्या क्या है व्यंजन है, और यहाँ पे ईश है तो क्या बन जाएगा, वागीश बन जाएगा। तो ये भी क्या हो जाएगी आपकी व्यंजन संधि हो जाएगी। जैसे और एग्जाम्पल हम देखते हैं, जगत प्लस ईश, यानी यहाँ पे क्या है, तय है, तय क्या है आपका व्यंजन है, तो ईश के साथ अगर जगत का ईश के साथ मेल होगा तो बन जाएगा जगदीश। सुप प्लस अंत, यहाँ पे प पे क्या है, या ये भी आपका व्यंजन है, तो सुप प्लस अंत क्या बन जाएगा, सुबंत बन जाएगा आपका। तो ये जहां भी आपका विग्रह करने पर अगर व्यंजन आता है तो वो आपकी व्यंजन संधि हो जाएगी। ये थी आपकी व्यंजन संधि। इसमें वैसे बहुत सारे इसके पार्ट होते हैं कि कब आपका कैसे ग बन जाएगा, यानी तीसरे वर्ण के साथ मेल होगा, कब आपका पंचम वर्ग आएगा, तो इतना आपको डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। अगर आप किसी भी शब्द का विग्रह करके देखते हो और आपको पता चलता है कि विग्रह करने पर व्यंजन आ रहा है, क्योंकि अभी मैंने आपको बताया था स्वर संधि का मतलब होता है स्वर का स्वर के साथ मेल, जैसे विद्यालय, तो क्या हो जाएगा विद्या प्लस आलय, यानी विद्या का जो आ वहां भी आया और आलय का भी आ आया, तो वो दोनों जब का जब मेल होगा तो स्वर संधि होगा। लेकिन व्यंजन संधि में क्या है कि यहाँ पे जो होगा आपका व्यंजन होगा और यहाँ पे आपका स्वर भी हो सकता है और व्यंजन भी हो सकता है, लेकिन आपको इस बात को ध्यान में रखना है, अगर यहाँ व्यंजन है तो बिल्कुल आप आगे देखिएगा ही मत, सीधा आप व्यंजन संधि पर टिक कर दीजिएगा।
इसे आगे हम देखते हैं विसर्ग संधि। विसर्ग में क्या होता है, ये तो बहुत ही आसान है। जहां जिसका भी क्या होता है, अगर विसर्ग आ जाए विग्रह करने पर तो वो क्या हो जाएगी आपकी विसर्ग संधि। तो आपको छोटा बच्चा भी बता दे कि जहां उनको शुरू से रटवाया जाता है कि जहां आपको विसर्ग दिख जाए वो आपकी विसर्ग संधि होगी। लेकिन बहुत बार क्या होता है आप वो भी देखेगा, ये तो सिर्फ हम जब इसका विग्रह करेंगे तो पता चलेगा, लेकिन अगर हमारे सामने समस्त पद दे दिया जाए, विग्रह ना हो और उसका हमें पता भी ना हो कि इसका विग्रह कैसे होगा, तो आप कैसे पता लगाओगे कि ये विसर्ग संधि है या व्यंजन है, तो आप वो देखेगा। सबसे पहले है इसके अंदर कि ट्रिक है इसकी कि आधा स यानी स सड़क, श शलगम, श षटकोण, अगर शब्दों के बीच में आधा स, श और श आता है तो वो आपकी विसर्ग संधि हो जाएगी। कैसे वो देखेगा, ये एग्जाम्पल आपके सामने है। नमः प्लस ते, यानी कि जो ये विसर्ग है ये किसमें बदल जाएंगे, आधे स में बदल जाएंगे। अगर विग्रह आपके सामने है तो, तो आप देखते ही बता दोगे कि विसर्ग संधि है। अगर समस्त पद आपके सामने है तो आप देखते ही ये इसमें भी देखते बता दो कि विसर्ग संधि है। कैसे, क्योंकि इसमें क्या है, आधा स आया हुआ है। जैसे हरीश चंद्र, क्या है इसमें आधा श आया हुआ, तो ये भी क्या हो जाएगी विसर्ग संधि। अगर समस्त पद है तो आधा श ध्यान रखना है, अगर इसका विग्रह आता है तो आपको विसर्ग के जो ये विसर्ग है इसको ध्यान रखना है। तो ये थी आपकी विसर्ग संधि, यानी जिसमें विसर्ग का प्रयोग किया जाता है और जिसमें आधा स, श और श हो जाता है तो वो क्या हो जाती है आपकी विसर्ग संधि। तो आज हमने इस वीडियो में आपके स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि के बारे में पढ़ा, जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर शब्द आपको दे दिया जाता है, समस्त पद दे दिया जाता है, विग्रह दे दिया जाता है, तो बहुत ही अच्छे से वो आपका क्लियर हो जाएगा। तो ये थी आज की आपकी वीडियो। आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ मुझे बताइएगा आप कमेंट सेक्शन में। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक भी ज़रूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिएगा। Thanks for watching. अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है हमारे चैनल को तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।